हेलो नमस्कार प्यारे बच्चों, अब इस video में हम LCM of one seven twenty three twenty nine कैसे फाइंड करें यह सीखेंगे विथ इजी मेथड। सर्वप्रथम दोस्तों आपको पता होना चाहिए अपने प्राइम नंबर कौन से हैं। देखिए एलसीएम में चाहे आप डिवीजन मेथड काम में ले रहे हैं या प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, दोनों ही जगह आपके प्राइम नंबर तो काम में आते ही हैं, क्योंकि एलसीएम में हम डिवीजन मेथड में भी प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं और प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में भी <clears throat> नंबर के फैक्टर करते हैं। तो वो किसके फॉर्म में लिखा जाता है, फैक्टर का मतलब क्या होता है, प्राइम नंबर के गुणनफल के रूप में। ठीक है, तो प्राइम नंबर कौन से हैं, दो तीन पाँच सात, ये एक से लेकर दस तक है। आगे देखिए ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, आगे देखिए तेईस और उनतीस। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि सत्रह एक प्राइम नंबर है, तेईस भी प्राइम नंबर, उनतीस भी प्राइम नंबर है, यानी ये जो संख्याएँ तीनों हैं ये आपके क्या है, प्राइम नंबर है और डिस्टिंक्ट है, यानी अलग-अलग है, अलग-अलग प्राइम नंबर है। तो इनका एलसीएम क्या होगा, अलग-अलग प्राइम नंबर का एलसीएम जो है उनका खुद का गुणा ही होता है। तो इनका गुणा करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, ग्यारह हज़ार तीन सौ उनचालीस। और अलग-अलग प्राइम नंबर का एचसीएफ कितना रहता है, वन रहता है।